सुप्रभात बच्चों, आप सब लोग कैसे हैं? ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ और सुरक्षित होंगे और घर में पढ़ाई भी कर रहे होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम लोग हिंदी व्याकरण में पाठ 19 विराम चिन्ह का आदर्श पाठ करेंगे। तो आप सभी लोग भी मेरे साथ पेज नंबर 119 पाठ 19 विराम चिन्ह खोलिए। पाठ 19 विराम चिन्ह। हम बोलते समय अर्थ को स्पष्ट करने के लिए वाक्यों के बीच बीच में भावों के अनुसार कभी एक क्षण के लिए और कभी कुछ अधिक समय के लिए रुकते हैं। कभी प्रश्न करते हैं, कभी आश्चर्य प्रकट करते हैं और कभी दुख आदि के भाव व्यक्त करते हैं। लिखित भाषा में इन्हीं भावों और अर्थ को प्रकट करने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, वे विराम चिन्ह कहलाते हैं। विस्मयादि बोधक चिन्ह, योजक चिन्ह, कोष्टक चिन्ह, लगाव चिन्ह। अब बच्चों, हम लोग विराम चिन्ह और उसके भेद के बारे में भी पढ़ेंगे। तो सर्वप्रथम हमारा है पूर्ण विराम। वाक्य के अंत में रुकने के लिए पूर्ण विराम लगाते हैं, जैसे प्रीति कक्षा पाँच में पढ़ती है, हम विद्यालय जा रहे हैं। दूसरा अल्प विराम। किसी वाक्य में जहाँ थोड़ा रुकना होता है या किसी व्यक्ति या वस्तु को दूसरे से अलग दिखाना होता है, वहाँ अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। जैसे जल्दी चलो, बारिश होने वाली है। हर्ष, विवेक और प्रकाश पढ़ने आ रहे हैं। तीसरा प्रश्नवाचक चिन्ह। जिन वाक्यों में कोई प्रश्न पूछा जाता है, वहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह लगाते हैं। जैसे क्या मनिका खेलने गई है? तुम कब आए? चौथा उदाहरण चिन्ह। जब कहने वाले के कथन को ज्यों का त्यों लिखते हैं तो इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं। जैसे सुभाष चंद्र बोस बोस ने कहा था, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। माँ ने मुझसे कहा, परिश्रम करोगे तो सफलता तुम्हारे कदम चूमेगी। पांचवा विस्मयादि बोधक चिन्ह। आश्चर्य, खुशी, दुख, शोक, उत्साह, घृणा आदि भावों को प्रकट करने के लिए इन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। जैसे, वाह, तुमने तो कमाल कर दिया। अरे, आप आ गए। छठा, योजक चिन्ह। दो शब्दों को जोड़ने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे, किसान रात दिन मेहनत करता है। थोड़ा जल्दी जल्दी लिखा करो। सातवां, कोष्टक। किसी शब्द के अर्थ को या विकल्प को लिखने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। जैसे, अर्जुन ललकारते हुए, जयद्रथ तुम्हें आज कोई नहीं बचा सकता। सुनो, वह मुख्य अतिथि सभा में पहुँच चुके हैं। आठवां, लगाव चिन्ह। लगाव चिन्ह का प्रयोग शब्दों को संक्षिप्त रूप में लिखने के लिए किया जाता है। जैसे, doctor doctor, television TV, professor pro, प्रश्न प्र, उत्तर उ। इस प्रकार से प्यारे बच्चों, आज हम लोगों ने विराम चिन्ह के बारे में आदर्श पाठ किया। अगले वीडियो में नए पाठ के साथ पुनः हम लोग उपस्थित होंगे प्यारे बच्चों। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा और आपके स्कूल के वेबसाइट में जो भी मैंने कार्य दिया है उसको आप लोग पाठ्य पुस्तिका में और अपनी कॉपी में कर लीजिएगा। धन्यवाद। लगाव चिन्ह। लगाव चिन्ह का प्रयोग शब्दों को संक्षिप्त रूप में लिखने के लिए किया जाता है। जैसे डॉक्टर ड, टेलीविज़न टीवी, प्रोफेसर प्रो, प्रश्न प्र, उत्तर उ। तो प्यारे बच्चों, आज हम लोगों ने हिंदी व्याकरण में पाठ 19 विराम चिन्ह का आदर्श पाठ किया। उम्मीद करती हूँ पाठ को आप लोगों ने ध्यानपूर्वक सुना होगा। इसी पाठ से संबंधित कुछ अभ्यास कार्य आपके स्कूल के वेबसाइट में मैंने दे दिया है, जिसको कि आपको अपनी पाठ्य पुस्तिका में और गृह कार्य की कॉपी में करना है। अगले वीडियो में नए पाठ के साथ पुनः हम लोग मिलेंगे। तब तक प्यारे बच्चों, आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।